नारी केवल पती की सेवा करे, नारी ये ना सोचे कि मेरा पती कैसा है, वो अंधा है, लंगडा है, बहरा है, अच्छा है, बुरा है, कैसा भी है, बहुत नालायक है पती, कोई बात नहीं, वो है न, तुम तो मत बनो आप अपनी जगह बढ़िया रहो, सुख से रहो, आनंद से रहो, आपको कोई गाली दे, तो भी सुनो, कोई बात नहीं, हाँ, और हमेशा पतनी को चाहिए, अभी पतियों का भी लक्षन बताऊंगा, मातां सोच रही होंगी, महराजी कुछ पतियों का भी बताऊंगा, पहले आपका पूरा हो जाए, बिन परमेश्वर सुना मंदिल, बिन्दिया बिना लिलार सुना, पति बिना संसार जैसे मंदिर मूर्ती के बिना सुना है, जैसे नारी का मस्तट बिन्दिया के बिना सुना है, उसी प्रकारिस्त्री पति के बिना सुनी है पती ही जप है पती ही तप है पती ही है करतार पती से ही पत इस तन की है पती बिन बिपती हजार सुना पती बिना संसार एक पती ब्रत रहे जगत में सब ब्रत हैं बेकार नारी का एक ही ब्रत है ना तो सौंबार का ब्रत रहो ना तो मंगलवार का ना बुधवार का ना गुरुवार का ना शुक्रवार का ना तो एका दसी ना तो पूर्णिमा ना तो आमावश्या आपने सारे ब्रत किये पर पाति ब्रत नहीं किया पति ब्रत ना बन पाई तो सारे ब्रत बेकार है और सारे ब्रत नहीं किया केवल पति ब्रत बन गई कहते हैं हाथी के पाओं में सब के पाओं आ जाते हैं कोई इस्त्री पति ब्रता हो गई तो सारे ब्रत उसके भीतर अपने आप आ जाएंगे उसी अलग-अलग करने की ज़रूरत नहीं है नारी को कैसा होना चीए पति ब्रता होना चीए एक पति ब्रत रह जगत में सब ब्रत हैं बेकार बिन पति ब्रत के नारी कातो जीवन है बेकार सुना पति बिना संसा पति ही ब्रह्मा पति ही विष्णू पति नरव दाधार जिस नारी ने कंधा पाया उसकी नईया पार सुना पति बिना संसा इसलिए वो नारी सरवस्रेष्ठ मानी जाती है जो पति ब्रता होती है पति ब्रता बनो पहले की माता है तो पती की लंबी आयू चाहती थी तो मांग बहुत लंबी भरती थी आज गल्दो माताओं ने मांग भरना छोड़ दिया इनका इसकार्थ यह है कि आप नहीं चाहती हो कि आपका पती लंबी उम्र पाए लंबी मांग हो गले में मंगल सूत्र हो आज एक मंगल सूत्र भी नहीं पहनती बहुत सारी स्त्रियां चूड़ी पहनती नहीं पहले के जमाने में कहते थे जिसका हाथ सूना होता था न वो बहुत अप सगुन माना जाता था सुहाग निस्त्री का हाथ सूना नहीं होना चाहिए एक ही सही चूड़ी होनी चाहिए पर आज कर माता है फैसन के चलते एक हाथ में तो यहां तक चूड़ी पहनती है दूसरा हाथ पूरा खाली क्यों फैसन है आग लगें से फैसन को ऐसा फैसन कि इस फैसन में संस्कृती समाक्त हो रही है जानती हो इसका क्या अर्थ है कहते हैं पती ब्रता नारी बड़ी सवभाग ग्यवती मानी जाती है पती ब्रता सुहाग निस्त्री जिसके मांग मैं सिंदूर हो बड़ी सवभाग ग्यवती नारी है वो तो ये तो आपका सवभाग है, चूड़ी पहनना, मंगल सूत्र पहनना, मांग भरना, भगवान ना करे कि आपकी मांग खाली हो जाए, भगवान ना करे आपका हाथ खाली हो जाए, हमारे यहां तो लोग कहते हैं, दुस्मन की बेटी का भी हाथ खाली ना हो, दुस्मन की बे पर आप माँ को देने चाहिए पर आप माही मांग नहीं भरती तो बेटी को क्या भराइगी, सब तो भी गड़ रहा है, इसलिए रिष्टा आज रिष्टे ना बहुत कच्छी दोर पर हो गए हैं, पक्के रिष्टे नहीं, हमारे जमाने में, उस जमाने में, पुराने जमाने में कहते हैं घर तो कच्चे हुआ करते थे पर रिष्टे बहुत पक्के हुआ करते थे अब घर सब के पक्के हैं पर रिष्टे सब के कच्चे है